तो देखिए, आज जो अपन टॉपिक ले रहे हैं मर्केंटिलिज्म क्या है ये? ये जो इरा था, इसका था 1500 से 1800 का था और बेसिकली ये वेस्ट यूरोप में चला था, जहाँ कंट्रीज़ हैं England, Italy, France, Germany, Austria और बेसिकली ये कनेक्टेड ज़्यादा है फ्रांस से, क्योंकि फ्रांस का मिनिस्टर था कॉलबर्ट। उस कॉलबर्ट ने ही ये थ्योरी दी थी, इसको, इसलिए इसको कॉलबर्टिज्म भी कहा जाता है। कॉलबर्ट जो मिनिस्टर था उसकी ये थ्योरी थी, इसलिए इसको कॉलबर्टिज्म भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। तो ये ट्रेड एंड कॉमर्स के बारे में थ्योरी है, मर्चेंट से बना है तो मर्केंटिज्म कहा गया है। नेम्ड बाय, इसको नाम ये जो दिया था, ये दिया था एडम स्मिथ ने, ठीक है। क्या थ्योरी है ये? Desire to have strong nation state, क्या भाई अपना जो स्टेट है, मतलब देश है, राष्ट्र जो है, वो हमारा मज़बूत होता है। कैसे मज़बूत होता है? कहता है accumulation of precious metal treasures, कहता है खूब गोल्ड सिल्वर बुलियन जो है, इसको बुलियन, बुलियन किसको कहते हैं? बुलियन कहते हैं जो गोल्ड के बिस्किट्स होते हैं उनको बुलियन कहते हैं। और बुलियनिज्म यानी खूब सारा आपके पास सोना हो तभी कोई राष्ट्र मज़बूत होगा। ये उस वक्त की थ्योरी आज से 200 साल पहले, 250 साल पहले की, कि हाँ भाई ये थ्योरी उस वक्त चली कि हाँ भाई आपका जो नेशन है जिसके पास गोल्ड ज्यादा होगा वो नेशन उतना ही मज़बूत होगा। तो ये इंफासिस करते थे, इंफासिस ऑन फॉरेन ट्रेड, कि फॉरेन ट्रेड होना चाहिए और पॉजिटिव बैलेंस ऑफ़ ट्रेड होना चाहिए, यानी आपके पास पेमेंट आना ज्यादा चाहिए, गया कम होना चाहिए, यानी आपके एक्सपोर्ट ज्यादा होने चाहिए, ज्यादा एक्सपोर्ट्स होंगे तभी तो आपका पैसा आएगा। इसको एक अगर आपने गेम थ्योरी मैथ्स का एक चैप्टर पढ़ा हो, जीरो सम गेम होता है कि एक का लॉस दूसरे का फायदा होता है। आप जो पैसा खर्च करके आ रहे हो मार्केट में वो आपके लिए खर्चा है, लॉस है, लेकिन दूसरे के लिए तो इनकम है। इसको बोलते हैं जीरो सम गेम। ये ये कहता था कि दूसरी कंट्री का खर्चा होगा तभी तो आपकी इनकम होगी, तो ये जीरो सम गेम कहलाता है। गेम थ्योरी मैथमेटिक्स के अंदर ये टॉपिक होता है। और ये कहते हैं कि control by government regulation, government के रेगुलेशन में होनी चाहिए चीजें, और गवर्नमेंट को एक्सपोर्ट को प्रमोट करना चाहिए। अब एक्सपोर्ट को प्रमोट करेंगे तो एक्सपोर्ट तो आप नॉर्मली मैन्युफैक्चरिंग चीजों को ही करोगे, तो एग्जांपल इसका manufacturing sector, but not agriculture. ये एग्रीकल्चर को प्रमोट नहीं करता, इसलिए एग्रीकल्चर को क्या करता है, नेग्लेक्ट करता है। ध्यान देना, मर्केंटिज्म जो है वो M for mercantilism, M for manufacturing, ये जो है एग्रीकल्चर सेक्टर को प्रमोट नहीं करता, ये प्रमोट करता है मैन्युफैक्चरिंग को। अच्छा, रेस्ट्रिक्ट करता है इंपोर्ट्स, क्या इंपोर्ट्स नहीं होने चाहिए, कि इंपोर्ट से पैसा जाता है, एक्सपोर्ट से पैसा आता है। तो ये कहते हैं टैरिफ लगाओ, खूब सारे टैक्स लगाओ, ड्यूटीज लगाओ, जिससे कि आपका जो है इंपोर्ट्स कम हो जाएगा, इंपोर्ट महँगा हो जाएगा तो अपने आप ही कम हो जाएगा। एक्सपोर्ट्स को सब्सिडी दो, क्योंकि ये तो एक्सपोर्ट एक्सपोर्टर्स के लिए चाहता है ये तो कि एक्सपोर्ट बढ़े, एक्सपोर्टर ज्यादा से ज्यादा फायदा कमाए, तो ये एक्सपोर्टर्स को सब्सिडी देने को कहता है।
और कहता है कि आप अपनी चीज़ों को कॉपीराइट कराएँ, जिससे कि कोई और उसको बना नहीं सके तो आप अर्निंग ज़्यादा कर पाओगे। जैसे एप्पल ने अपने प्रोडक्ट्स को जो है कॉपीराइट करा रखा है तो कोई और उसको बना नहीं सकता। एंड्रॉइड तो गूगल ने फ्री कर रखा है, लेकिन एप्पल ने ऐसा कुछ नहीं कर रखा। तो ये जो है हाई इंटरेस्ट रेट चाहते थे कि इंटरेस्ट रेट जो है वो हाई होनी चाहिए रेस्ट्रिक्ट यूजवरी यानी हर जना जो है बिज़नेस में एंटर ना कर पाए। आ, हम बिज़नेस को होल्ड करें तो दुनिया में हम ही कमाएँगे एक्सपोर्ट हम ही ज़्यादा करेंगे। It was called economic counter of political nationalism मतलब पॉलिटिकल नेशनलिज्म है कि आप देश में देश को मज़बूत करना चाहते हो राष्ट्रवाद की भावना करते हो लेकिन इकोनॉमिक तरीके से। जैसे अभी मोदी कह रहा है कि आत्मनिर्भर भारत हो तो वो नेशनलिज्म फैला रहा है। पॉलिटिकल नेशनलिज्म की इंडिया का पॉलिटिकल बहुत मज़बूत होना चाहिए, लेकिन किसके थ्रू? इकोनॉमिक काउंटर के थ्रू। यानी अगर हमारी इकोनॉमी मज़बूत होगी ना तो हम सब चीज़ें झेल जाएँगे। It was one economic thought developed in different countries in different times अब बताओ, ये 300 साल तक ये थॉट जो है ना, ये चली है। एक इकोनॉमिक थॉट थी developed in different countries in different times ये इसका पीरियड है। अच्छा जैसा कि अंग्रेज़ों ने किया था कंट्रोल ऑफ़ कॉलोनीज उन्होंने इंडिया को अपनी कॉलोनी बनाया, ऑस्ट्रेलिया को अपनी कॉलोनी बनाया, यूएस को अपनी कॉलोनी बनाया making colonies buy from empire country और वो क्या करते थे, यहाँ से रॉ मटेरियल खरीद लेते थे, सारा कॉटन यहाँ से ले जाते थे, इंग्लैंड ले जाते थे। इंग्लैंड की इंडस्ट्रीज़ उनको कपड़ा बनाती थी और वो कपड़ा इंडिया में आके बिकता था। यानी वो कपड़ा हम भी बना सकते थे, लेकिन इंग्लैंड ने कहा कि नहीं, कपड़ा आपको हमसे खरीदना पड़ेगा। विदेशी कपड़ा था, मशीनों से बनता था, सस्ता पड़ता था, इसलिए। तो इंग्लैंड का एक नेविगेशन एक्ट उन्होंने उस वक्त बनाया था 1651 में, जिसमें वो प्रोहिबिट करते थे फॉरेन वेसल्स को कि भाई इंग्लैंड के अंदर फॉरेन वेसल्स आएँगे नहीं, क्योंकि फिर वो यहाँ आएँगे तो सामान बेचेंगे, हम नहीं चाहते। तो इन्होंने उनको रोकने के लिए एक लॉ बनाया था। तो इस तरीके से वो फॉरेन ट्रेड को रेस्ट्रिक्ट करते थे कि बाहर वाले से चीज़ें हम खरीदे नहीं, हम बेचें। तो अपन इसको वापस से देखते हैं कि फैक्टर क्यों मर्केंटिज्म जो है पैदा हुआ, उसके पीछे रीजन थे कि एक एक तो हम एक्सचेंज सिस्टम से निकल रहे थे। पहले कमोडिटी वर्सेस कमोडिटी का ही सिस्टम था, आप जानते हैं, सीसी इकोनॉमी जिसे अपन कहते थे। लेकिन धीरे धीरे मनी का इवोल्यूशन हुआ और मनी का इवोल्यूशन हुआ तो फॉरेन ट्रेड बढ़ने लगा और फॉरेन ट्रेड बढ़ने लगा तो फिर ये मर्केंटिज्म की थीम जो है आई। राइज ऑफ़ कमर्शियल कैपिटल, यानी लो, लोगों के यहाँ पहले लोग केवल खुद के लिए उगाते थे, अब वो सरप्लस प्रोडक्शन करने लग गए। अब सरप्लस प्रोडक्शन करने लग गए तो ज़्यादा प्रोडक्शन को करेंगे क्या, करेंगे क्या उसका, घर पे थोड़ा ना रखेंगे, तो वो उसको क्या करेंगे, एक्सपोर्ट करेंगे, ऐसा करने लग गए। कुछ इनडायरेक्ट फैक्टर थे, कंपास वाज इन्वेंटेड, पहले समुद्र में जाने के बाद दिशा का पता ही लगता था साइड कौन सी है, कंपास इन्वेंटेड हो गया तो इससे लोग बाहर जाने लग गए, नहीं तो उससे पहले इंटरनेशनल ट्रेड होता ही नहीं था। राइज ऑफ़ इंडस्ट्रियल कैपिटल, लोगों का पैसा आ गया, नई इंडस्ट्रीज़ लगने लग गई, तो इस कारण से भी मर्केंटिज्म जो है वो फैलने लग गया।
तो factor responsible for the decline of mercantilism क्यों हुआ? अब ये डिक्लाइन कैसे हुआ? तो राइज ऑफ़ इंडस्ट्रियल कैपिटल ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्रीज लगने लगी तो अब हर देश ही अपने यहाँ फैक्ट्री लगाने लग गया। पहले हम अपना सामान इंग्लैंड से मंगाते थे, लेकिन अब इंडिया में ही फैक्ट्री लग गई तो इंग्लैंड से क्यों मंगाएँगे? तो इस तरह से इस चीज़ को डिक्लाइन भी हुआ। एक फिजियोक्रेसी जो है वो फ्रांस में आने लग गई थी, जो कि एग्रीकल्चर को प्रमोट करती थी तो वो भी उससे भी उल्टा असर पड़ने लग गया। एडम स्मिथ ने 1776 में अपनी बुक लिखी थी, वेल्थ ऑफ़ नेशन। वो नेचुरलिज्म पे ज़ोर देते थे, यानी फ्री ट्रेड, क्या आप रेस्ट्रिक्ट नहीं करोगे? आप किसी भी जहाज़ को आने से अपने यहाँ रोकोगे नहीं। इंग्लैंड जैसे रोक रहा था, उसने तो एक्ट ही बना दिया, नेविगेशन एक्ट, कि भाई आप बाहर से आकर हमारे यहाँ माल नहीं बेच सकते। फिर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया पूरे यूरोप में, बेसिकली तो इंग्लैंड में था, लेकिन उसका असर तो यूरोप में भी पड़ा था, उन्होंने भी अपनी अपनी फैक्ट्रीज खोलनी चालू कर दी। तो इस कंडीशन में वो भी अपना काम खोलेंगे। और डेमोक्रेसी आने लग गए, रिवोल्यूशन इन अमेरिका और फ्रांस उसी वक्त आई थी, तो वो लोग भी इंग्लैंड से आज़ाद होने लग गए और उन्होंने कहा हम भी फैक्ट्रीज का डेवलपमेंट करेंगे, और देखो अमेरिका धीरे धीरे इंग्लैंड से भी आगे निकल गया। तो इस तरीके से ये सब रीजन रहे जिनके कारण जो है मर्केंटिलिज्म जो है वो डिक्लाइन भी हुआ था। तो ये सब चीजें जो हैं वो आपको ध्यान रखनी है। बेसिकली क्या कि मैं आपको पॉइंट्स दे रहा हूँ कि मर्केंटिलिज्म क्या था, कैसे इसका इवोल्यूशन हुआ, क्या फीस इसके रीजंस थे, फिर क्यों इसका डिक्लाइन हुआ। अब इससे आपको एक आइडिया लग गया कि इस टॉपिक के अंदर बेसिकली है क्या, किन राइटर्स ने इनको प्रमोट किया था। अब आप अपनी जो भी बुक या जो भी आप कंसल्टेंसी बुक कर रहे हैं उसमें आप पढ़ेंगे तो आपको वो इजीली समझ में आएगा।